हुआ हुआ दोस्तों मैं नंदन कुमार डिडी क्लासेश पटना से डिडी क्लासेश के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज हम लोग का प्रिवियस कोचन जो प्रैक्टिस से चाम रहा है उपार फिर देखेंगे पार्ट बन में एक से दस कोचन हम लोग देख चुके हैं पार्टू में 11-20 देख चुके हैं और पार्ट फिरी में हम लोग इस दिखेंगे आए आज का कोचन सुरू करते हैं जो कि एकिस नमर कोचन जो है वकार है कि अनुपाथ ब्राबर बॉन पातीम और च्रीन बढ़ाबर पांच अनुपाथ च्छे है तो एक अनुपाथ ब्राबर है इतना होगा यह होई सब्सक्राइब करें अतना प्रोसेस लेकर हम लोग नहीं चलेंगे बेसिक से बहुत कोचन बता चुके हैं अब जब आएगा इसको कैसे बनाएगा इसको कैसे बनाएगा समय रहते हुए कैसे बना लेकिन तम से कम 15 से कि बना देना इसको को खास करके जब इस 15 से जादा समय नहीं लेना है वो बनते हैं बिए और दिया है दो पाती और दिया है दो पातीन और दिया है पांच अनुपात अच्छे दोनों में कॉमन क्या रहा है हम बताइब बाइलेंस करने के लिए रूल दोनों में कॉमन लेकि इसमें भी है इसमें भी है यहां भी कमान केतना है तीन यहां भी कमान केतना है छे यहां तीन है यहां तो दोनों में जो कॉमन रहता है उसको समान करते हैं यहां पर है यहां पर तीन है तीन को छे करने के ल और जर्य के दोनों में समान अब और S और 4 ऐ até C कहाँ जाएगा घास योग से कहते हैं अब स्ल met यह groot जाँ आए अए वाप्शन командर अब और और समय लेजे किसे बनाए है तो A अनुपात B और C अनुपात B में दोनों में कौमन कौन है जो कौमन होगा उसकी अनुपात को समान करना है उसके अनुपात को समान करना है तो दोनों में कौमन कौन हो रहा है तो कौमन B हो रहा है तो B का जो अनुपात है दोनों में उसको समा गुना करने मैं लोगा दो न बुना करना करना हों एड और सब्सक्राइब आरध करना है चाहरं और मुपात और फीत करना जो शो था सब्सक्राइब यह मात्र कोईचन अगर आप प्रैक्टिस में रहते हैं तो पांस से ज्यादा समय नहीं लएगा और जो इसमें आपका 15 से 20 समय जो बचत होगा वह आपका इसका समय का यूज अगला कोईचन में आप कर सकते हैं थेकिए धियाद दिजेगा जिर्म jejva से सी का होता है दो पचितन कोईचन पुच्शिता है उसमें पचिस कोईचन में खासकर के दस से बाड़ा कोईचन अइसा रहता है दस कोईचन जो रहता है पां सेड़ सब्सक्राइब ऑच और यहीं सेड़ा फॉचन है अगला कोचन देटा ही जो समय कोचन है जो समय कोचन बहुत आराम से बन्दा है और यह सब आइए अगला कोचन देखते हैं कोचन नमर 22 कोचन नमर 22 में है कोई धनरासी ए और बी के बीच तो धनरासी क्या थी देखिए और वाटा गया धनरासी तीस रसीयों में ताचन पाथ छे करेसियों में जिसमें यहां पर देखेगा ध्यान यहां पर बी को कितना मिला है 360, तो अनुपात में देखे, अनुपात में बी को कितना मिलेगा 6, तो बताइए 360 में 6 से भाग दे लिगेगा, कितना हो जागा यहां से 6 से भाग दिने पर, आ जाएगा 60, कितना जागा 60, यह हो जागा अनुपात एक का मन, अनुपात एक का मन कितना जाग और बी को मिला करके एक मिला अनुपात में 5 और बी को मिला अनुपात में 6 दोनों को मिला कर कितना मिलेगा यहानि यहानि आगया यहां से अनुपात 11 का मान 660 रुपई यह हुआ है अनुपात 11 का मान क्या निकला है A और B का कुल रासी कितना हो गया यहां पर देखिए अनुपात में बी को कितना मिल रहा है चे तो कहेंगे बी को अनुपात में मिलेगा चे रुपिया में कितना मिला थिन सो साथ रुपई यह तो बोली अनुपात यह तो साथ रुपाइए अनुपात एक बराबर ऑबर कितना हो जाएगा चेसो साथ रुपाइए यह वह आम साइब पूल धन रासी कितना हो गया चेसो साथ रुपाइए आए तेस्ट नमर कोचन देखते हैं तेस्ट नमर कोचन है सीजेट पीटी दूर्याग सत्रा का कोचन है तो लेटेस्ट कोचन है करा आप 12400 पहिया यह टोटल धन्रासी जो है बारह 2400 पहिया है पांच, साथ, आठ के अनुपाद में A, B, C के बीच में बाटा जाता है करा B के कितना रुपया मिलेगा यानि A, B, C के बीच में पांच, साथ, आठ के अनुपाद में आठ तो बताइए तीनों को मिलाकर उनपाथ में कितना मिलेगा तो अनुपाथ में तीनों को मिलाकर मिलेगा आठ साथ पंदरा पंदरा पाच बीस तो कहेंगे कि अनुपाथ बीस मिला तीनों को मिलाकर के बाटना कितना है बारह हजार चार सो ذ可, कि अनुपात 20 x 12400 रॉपया आ गया ओनुपात 20 x 12400 रॉपया, नुपात 20 x 12400 रॉपया, तो बताईे, अनुपात 1 x 1.OR कितना हो जाएक अनुपात एक अनुपात? एक, जीरो जीरो से 1,00 समाफ होगा, दूर जीरो , जीरो , यतनुपातSab discour Gas, Oui जब एक बराबर 620 साथ बराबर कितना चबीश गुना साथ कर लेना है अंसर जाएगा जीरू साथ भूनी चौजा चाहरा थम्हें बच्चा एक और साथ चट्छ ब्यालीस ब्यालीस हो एक 43 कितना रुपया मिलेगा भी को 4340 रुपया मिलेगा ओप्सन नुमर एह बहुत असन है चेक्ट रहा हुँट सिंपल कॉचटन है सिंपल कोचन एसी करना है एप टूर्टल हम्रासी कि लिए को ऑपन साथ आठ बारहई हजार हजार चार्स रुपई को ए बीसे में बाच नियर बढ़ दिये तो टोचल तीनों को मिला करके अनुपात में 20 तो रुपया में कितना? 12400 वोग्धा ये एक बरावर कितना जाएगा? एक बरावर जाएगा? 650 भ़गार जे एक बदी को कितना मिलेगा? तक बी को मैं लुझा है अनुपात 7 120 गुना 7 कर लिजे कितना जागा 4340 अगर कहता कि सी को कितना मिलेगा सी को सी को तो निकाल लिया है अनुपात एक का मान 620 तो अनुपात 8 का मान कितना अगर अनुपात 8 का मान निकाल लेते हैं तो संपाथ एक जम्मान निकाल जाएगा तो धनराशी किसी के बीच में बाटना हो ठीक है किसी को देना हो या कुछ भी निकालना हो सब निकाल जाएगा कि चलिए आइए 24 नमर कोचन देखते हैं 24 नमर कोचन जो है वो 2016 का सीजल प्यूटी में पुछा है कि पुक्रण तीन संख्या निकाल पर जोड़ने पर कितना या चाहिए संपाथ नंपाथ नंपाथ ही इसका किसका है रेशियो दूसरी और पिसरी ती थिसरी दो पानी or tis tu पानी पानी तिस always बारे नों जो बैलेंस करके अब कुल है पहले तुसरी दुसरी तूसरी का अनुपाता करना यह क्या करता आ को दोनों में हुचे विली 25 डूसरी तीसरी का है समन करने आप एसमान करने के लिए का करेंगे इसमें सथी गूना करेंगे इशे में थेरा जोए इसमें तरह से इसमें टख़ड़ा पाहला का थिरे आप आ então केत्णाइडगा क्यों डू यहां भी तेरा सते एकानमें यानि तीसरी जो है दोनों में common हो रहा है तीसरी संख्या का अनुपाद जो है उस्मान कर दिजिए तो निकल जाएगा पहली दूसरी और 26 को छो तिनना और एक दस दस का जीरू अपने रहा एक दो च्छादू आठ और नाव आठ सत्रा और एक खात वाला कितना जाएगा अठारा यानि तीनों को जोड़ते हैं तो अनुपात में कितना निकल गया संख्या में कितना दिया तीनों का यो 540 कि अधिया 540 अनुपात में 180 संख्या में कितना जाएगा कर जाएगा अठारा क्या चरह तीन मरताबे पूछहां तीसरी संख्या क्या है पुझ रहे अनुपात में कितना है ? कितना हो जाएगा ? कितना हो जाएगा ? कितना हो जाएगा ? याद रखेगा दूसरी और तीसरी का अनुपाद पता है, पहली और तीसरी का अनुपाद पता है, पहली दूसरी तीसरी का अनुपाद कितना हो जाएगा, जो दोनों में common होगा, उसका अनुपाद को समान कर दिजे, निकल लाएगा पहली दूसरी और तीसरी का अनुपाद, देखे इसमें साथ से गुना करेंगे तेरा गुना साथ तिरे सट और तेरा गुना साथ एकानमे इसमें तेरा से गुना करेंगें तेरा गुना 26 और तेरा सते एकानमे एकानमे और एकानमे दोनों में क्या हो गया तिसरी संख्या का अनुपाद समान हो गया तो लिख लिए हैं पहले दूसरी तीसरी तीनों का योग दिया है, तीनों का अनुपाट में योग किये, संख्या में कितना योग पांशों चालीस, संख्या में योग ते 290 तो एक बराबर 3 तीसरी संख्या कुछा ते अनुपाट 혹시 कितना घर जाएगा, 1090. दूसरी संख्या पुछता और तक वही करते अनुपात तक कामन निन कामन करेंगा है यह पाहली संख्या कितना दुसरी संख्या कितना तीसरी संख्या के पहली और दूसरी संख्या का योग या दूसरी पहली संख्या का अंतर कुछ भी निकाल सकते हैं तो अगला कोचन में आते हैं अगला कोचन है एक मिठाई का दीबा ए और बी के बीच में तीन अनुपात चार के नुपात में बाटा गया है यदि एक को मिठाई के 36 तुकड़े मिले हैं तो मिठाई की कुल संख्या क्या है यानि मिठाई है ठीक है एक दीबा में मिठाई रखाऊगा मान लिजे क्या रसगुला रसगुला सरको पसंद होता है ठीक है तो मान लिजे कि एक मिठाई के दीबा में रसगुला रखाऊगा है और जो रसगुला बाटा गया है ए और बी के बीच में किस रस्यों बाटा ग लेगा दो क्या करेगा चार का दूगुना कर लेगा दे चारदुना आठ रस्गुल्ह लेगा अगर ए ती भुना कर लता है तीन का तीन नौन और मिला यानि मान लजे एक ओछतिस रसुल्द्र कैतना था मिठाई की कुल संख्या कुल संख्या क्या हो जाएगा ठीक है जबेए निकावदे यहां से एक मिठाई का कितना तुकडा तुकडा लेकिन एक अनुपाद में कितना मिलेगा तुन कहए गां जो ए और बी दोनों मिल कर लिआ घर को कि को मिलाएं किपना मिलेगा दीन और साथ पिन धो चाहर के में कितना हूआ तो आगला कोचन नमर देखते हैं 26 कोचन नमर 26 है करा है 2420 रुप्या की राशी ए भी सी में इस परकार वित्रित की गई है कि ए अनुपात भी पाच अनुपात चार और भी अनुपात सी नौन पात दैस तो बता यह सी को करता है घल्ब दिखा गया यहां पर तो कितना मिलेगा है निकाल टोटल राशी है 2420 जो है वह बाट दिया गया लेकिन दो तरह के बाटा बोला है अगर ए और बी के विच इमटेगे तो बाचन उपात चार के रेशियो में और वी और सीके मटे हैं नौन पात दैस के रेशियो में ठीक है तो पहले आप बाट यह कि ए बी सी किस र दोनों में क्या कुमन और व्रान बी करना करना है का नौपार है यहां पर चार अपर किना है इसका मतलब दिएम रीटार या बाला इसमें चार से व्रमने की जिए नाओ गुणा पाँच 45 आद नौगे चार क्या चाट इस नौगे चालिश यहां भीड़ी God ज़तिस समाप्ण होयाता है निकाली एक रेषियो कितना हो जाएगा नव पचैर पई-टाइस दी का रेषियो कितना हो जाएगा नाव् चको छट्रेस ऑंको चालीज उसी करेशियों कि बाटा जाएगा तो चुरून तहीं तीनों को मिला कितना बड़ा जाएगा तो संख्या में कितना मिलेगा संख्या में कितना 나J — pussy 220 रुपए 220 रुपए प्रचाल रहा है कि अनुपात कितना हो जाएगा कर यहां से दो मतलइ कर जाएगा दो यह गया बता यह जिरो तो यह जी रहा है हुआ यह 10 स्मangen कठ रहा है यह कतना काठ रहा है तो ढूपमा कुल rend मिलेगत 40 मोपमा हुआ कि रुर हुत है और यहuations हुआ है औरivia 1 कमान के रुपट रुकल या कर नहीं अगर आप बनाते हैं जाला नहीं इतना भी नहीं लिखना है जैसी कोचन आया उसी में देखना है कर लेना है अगरा कोचन देखते हैं देखें कोचन नमर 27 जो है 2020 का कोचन है सिजिन प्यूटी दूलर 20 का कोचन तिकार आप कोचन यदि 1180 रुप्या की रासी A, B और C में इस तरकार बाटी जाती है कि A के हिसे का दूगुना, B के हिसे का पाच गुना और C के हिसे का साथ गुना बराबर है बी का जितना हिसा होगा और सी का जितना होगा होगा यानि एक के हिसे का दूगना कर लेंगे एक हजार एक सब अशिर प्या में एक को जितना मिलेगा उसका दूगना करने पर और बी को जितना मिलेगा उसका पांच गुना करने पर और सी को जितना मिलेगा साथ गुना करने प तिननों का हिसा क्या हुगा बराबे नीकालते हैं लिए आ हिसे का हिसारिट अब alma है कि आखे समय के हिसार बिद्धार ऐसे बूला के हिससे का दूबना दिक हिसे का पांच गुलना और से के हिसे का दू अतीनों क्या है आपस में लिखने का दत्र मताया हैं क्या और बाकी जो बाचा उसको गुणा की यह पांच गुणा 7 के को जाएगा 35 तो यहां 35 लिए अगर बीक का निकालना चाहिते हैं तो बी को धग भीजिए और बाकी को गुदा की जे बाकी क्या बचा दो और 7 गुणा 7 क्यतना जाँगा दो गुना पाच करना दस यानि एवी सी के जो हीसे का है अनुपात में करना पैंटीस चौदा दस का दुपात है लेकिन टूटल धनरासी कितना एक हजा एक सोबसी एवी सी को बाटा जाएगा कुल धनरासी कितना एक हजा एक सोबसी तो हम लोग कहेंगे अनुपात में तीनों को मिला कर कितना मिलेगा तो जोड़ना पड़ेगा तीनों को मिला करके पाइंटीस चौदा और दस जोड़िये हो जागा पांच और चार नव और तीन और दुपांच यानि कितना हो जागा उन सक तो कहेंगे अन 1180 मिला तो बताए अनुपाद एक कमान कितना हो जाएगा तो भागा दीजिए कितना से कर जाएगा यहां से सब्कुल निकाल निकालने में लगता है ति निकालने में लगता है सब्सक्राइब सब्सक्राइब क्यों चलते हैं एक वालिट मतलब समझ रहे हैं एक पर्स में करा है पर्स में यह लेकल रही है है और है नहीं पताा है लेकिन बोला है नोटों की संक्या जो है एक अनुपात दो गनुफात में है तिकर में एक करिशे हो यहर रहा है श्र्च boss वाला स्ट्र पचास वाला नोट है संख्या सोबस्क्राइब में एक अनुपात दो करेश्यों में बताए टोटल नोट है बारह यानी दैस वला और पचास वल नोट मिला करके है काई गो बारह गो तब हम लोग नहीं कहेंगे अनुपात में काई वह है एक अदू कितने रुपई यह निकला है यहां हम लोग ओन्वपात एक कमान less संख्यां निकला के जिल्डफीन नूठकी संख्याम ब़िद लag चार अया है एक कमान कितना यहां से महां चार खरते कम से ञाते कमा चाहरा ऩे शरी यरो और निता das ये ये एक नोट होने निम废 संख्याओं के वर्भो का योग एक बुचे कि रुपात में है सबसे बढ़ी संख्या और सबसे छोड़ी संख्या के बीच अंतर क्या है कि कर दूजर बीस का पोचन है सेचल पीटी दूजर बीस का पोचन यह दिया है कि तीन धन पुर्णांग संख्या धन पुर्णांग संख्या समझते हैं ना पुर्णांग संख्या किसको बोल जब बोल लगा देते हैं तो धन पुर्णाम संख्या जब निगेटिव लगा देते हैं तो आधा निगेटिव पुर्णाम यानि रिम्यातमक पुर्णान संख्या लेकिन पुर्णान संख्या में भी अगर जीरो को सामिल कर लिया दा है तो वह तार पुर्ण संख्या होल नमबर यह नम पाप एक दूसरी संख्या चर्ट करेंगे यानि एक का स्कॉय करेंगे दू का स्कॉय करेंगे वर्जा को जोड लेंगे लेकिन अप एक शिभ्यां का चिएगा यह चुछ थिए निल्गुरी में बताए हिम हमने जबस प्रक्रेश का पता है ईसमें कि अनुपात को आकस में जोर सकते हैं गटाख सकते हैं लेकिन गोना कभी नहीं होता है युट y a q2 Q2 को दो वर न करना चार का स्कृइए गा तो क्या होता करना है चार को दो वर न करना चार और किया G4 अनुपात को गुना नहीं कर सकते हैं क्या कर सकते हैं अनुपात को डिरेक्ट रूप से जोड सकते हैं नटा सकते हैं लेकिन गुना नहीं कर सकते हैं तो गुना नहीं करेंगे तो बनाएं कैसे भाई तो बनाने के लिए आप क्या किजेगा अनुपात वाला जो मान है उसको सं और दो गुना एकस कतनो जाएगा चार गुना एकस कतनो जाएगा निकुलेगा तो गया daar सक्षार चार इक क्षक्ण बिस एक Dass he wrong कितना घ्यक यह दिना खुराइब उनतिक सब्राबर दा सबंदेश तो कर एकस का मुणनора ये जिस ऐसे बंचास मर्तवी कर जाएगा चैने पर इंचास alors पूछ रहा है कि सबसे बाड़ी क्या पूछ रहा है सबसे चोटी संख्या के बिच का अंतर इसमें सबसे बाड़ा कौन हुआ सबसे बाड़ा हुआ और सबसे चोटा का अंतर इसमें सबसे बाड़ी संख्या और सबसे चुटी संख्या का अंतर कितना एगा आपको यहां पर करता है डारेक्स नहीं कर दिएगा करेंगे तो चार चार करेंगे तो तो अगर अनुपात को आपस में गुना करना पड़े तो गुना नहीं किया जाता हुआ तो निश्चीत संख्या लायता है निश्चीत संख्या तो निश्चीत संख्या कैसे आता है अनुपात में एक से गुना कर दीजिए किसी से गुना कर सकते हैं एक से गुना कर सकते हैं यह से गुना कर सकते हैं यह से कुछ भी यह सब में एक से गुना कर दिए वेबम कमाने हानी छान कावन को जाए कारे शाम्ख्या और छोटी संख्या का आंतर तो फोर X में से एक X जाएगा तो सटो गरमाज 7 अगर पुछता पहली संख्या कितना पहली संख्या एक मंतला साथ डूसरी संख्या कितना 2X मंतला कितना साथ दूना 14 त्शां के अदस्कोस जोड़ेगा तो इतना हैं अर। तो इतना के बराबर हो जाएगा आए तीस नमर कोहचन देखते हैं तीस नमर में कोहचन में है ये भी दुजासुला का कोहचन है तीस नमर में कोहचन करा तीन संख्या पांट साथ बारा कोहचन में है यदि उनमें से पहली तथा तीसरी का संख्याओं का योग तो तीनों संख्याओं का योग क्या होगा तेकि तीन संख्या का अनुपाद दिया माले जहिए पहला दुसरा और तीसरा तीनों का रेष्यू किक्तना है ता फांसाथ बारा इनमरा का य। उनमें से पहली तथा तीसरी संख्याओं का योग तो तैकि पहले यहां तक पार जेए तिक कर यहां पांग अधि कोमाना ना बारा आपाच सत्रा अनुपाद में कतना पहला तिसरा तो सत्रा दूसरी संख्या से पचाशा दिखा हम लोग अनुपाद में देखेंगे कितना दिखा तो बता है दूसरी संख्या अनुपाद में कतना साथ बारा आपाच सत्रा पहला और तिसरा का अनुपाद आया सत्रा और पात जो है यो में जो दूसरी का अनुपात से कितना ज्यादा है तो नोपात में दस ज्यादा है संख्या में कितना ज्यादा है 50 सभिस को पॉछा ताइब संख्या का योग कि किजए बाराख शन्ख्या तो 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 यह एक सोब तो आगा एक सोब्स का यूग कि इस और खुछी नबर आप जाए गाए है जाए जाए को चना वेगा तो पहली संख्या दुस्री संख्या पिस्री संख्या का मान अलग-अलग नहीं कहने लगे गा कि लंद आ है कि उसोषा थैनों की न चल्व कि जोड़क्त लगए एक हुचा एक तेनों संखेवाइं में मतलगा योग कई